नमश्कार महरोत कुमार आपने उच्फोर नेशन देख रहे हैं बिहार विधान परिशत की कादवाई के बीच में आफ जिस्जियम नितीश कुमार के लिए नोबल प्रुसकार दिये जाने की मांग अचानक सुट गई यह मांग उठाई जीडियू के मलसी ने और उस मांग के बाद बीजेपी के साथ सा तवाम जो लोग हैं उस पर अपने बात रख रहे हैं बीजेपी ने जहां साफ किया है कि अगर ऐसी मांग उठ रही है तो वो समर्थन करेंगे तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस के मलसी प्रेम जंजर मिश्रा ने इस मांग पर ही सवाल खड़े कर द वाल हुआ सुनिए तमाम निताओं ने क्या कुछ कहा प्राइज के लिए मांग नहीं किया था डिमांड नहीं किया था मैंने यह कहा कि 2007 में क्लाइमेट चेंज के लिए काम किया युनाइटिट एस्टेट के वाइस परसिदेंट ने और उनको नोबल प्राइज दिया गया उनका काम देखिए और नितीश कुमार का काम देखिए मैंने हाउस को यह इलोबरेट करके बताया है कि बारा क्रोड बिहार के लोग एक मिशन के तौर पर क्लाइमेट चेंज को ले रहे हैं और इसमें काम कर रहे हैं तो यह मेरे खाल से जिनको नोबल प्राइज से पहले द आ हैं के दिली में मिडिया के लोगों से आंड collected है सब मौजूद है उन्हों ने कहा कि मुझे यकीन नहीं हो तक मैं मुझे लग रहा था कि मैं या तो लंडन में हो पैरिस में हूं या वािसिंटण डी सी में हूं नितीज कुमार क्लाइमिट चेंज पे बात कर रहे थे और एतनी ज़्यादा बेदारी बिहार में आई है यह कोई मामूली रिकरिशन नहीं है एक बास समझेए अगर कोई पुलिटिकल आदमी किसी की तारीफ करता तो उसकी वज़ा हो सकती है कि वह इस वह से कर रहा है लेकिन मिस्टर बिल गेट्स जो गेट्स फाउंडेशन के चेर्मेन हैं और पूरी दुनिया में घूमते हैं अगर वो नितीज कुमार की इस वीजन की तारीफ कर रहे हैं और इंटरनेशनल मीडिया के सामने कर रहे तो इसका मतलब वाकि बहुत सीरियसली काम यहां पे हो रहा है औ अगर आप काम कर रहे हैं अगर मैं रिकनाइज करूं तो आपको रिकनीशन की वैसे दस लोग काम करने लगते हैं नितीश कुमार जो काम कर रहे हैं क्लाइमिट चेंज पे उसकी जरूरत बिहार में है लेकिन ज्यादर जरूरत और देशों में है अगर इस काम को को बहुत रहा है कि बहुत उल्यक निटिज जी ने किया है इसलिए उनका नाम नूबल प्रसकार में जाना चाहिए तो मैं समझता हूँ यह अपने आप एक मजाक है बियार में लगवग 10,000 सूपर ऐसे तालाव है जो पिछले पांदस वर्सों में अतिक्रमन करके लोगों ने उस पर अपना मकान बना लिया है दुकान खोल लिया है बेफसाई काम हो रहा है तो जल जीवन को प्रहवित के लोगों ने किया जीने सत्ता का फुलिस प्रटेक्शन रहा है आप तलाव को भर के अपना मकान बना रहे हैं आज आप जल जीवन को लेकर चिंतित हो रहे है और इस पर कहने के उन्हें नुबलस पुरसकार मिलना चाहिए तो यह अपना में हास्यासपद है अब ऐसे लोग क्यों इस तरह की बात करें मैं समझता हूँ दियार में प्रदूशन और जल जीवन दोनों को लेकर अगर बुरी स्थिती हुई है इसके लिए नेतिश जी और उनकी नीतियां जिमेदार है पटना में प्रदूशन के लिए बड़ा कारण है कि अनकभड कंस्ट्रक्शन हो रहा है यह सरकार के दोश है आपकी चलते धूलकन प्रदूशित हो रहा है पटना में 400 से उपर हमारे दूशित वायू लेने के लिए हम उपर हैं जो उसका मानक है दिल्ली और गुरगाओं से बुरी स्थितिक पटनाम और बिहार में है और उनको आप उसके लिए उपलबधी मानते हैं और नोबल प्रदूशकार देना चाहते हैं तो मैं समझता हूँ कर ऐसे नोबल प्रदूशकार मिलने लगेगा तो एक समय है कि नोबल प्रदूशकार की महत्ता गंबीरता सब खतम हो जाए सदन के लोगों को बिठा कर काफी विचारी मर्षवा था उस पर काम भी हो रहा है आज ही दस बजे से विचारी मर्षवा तो इस हिसाब से तो इसमें कोई संदे नहीं कि बिहार सरकार बाकी दूसरे राज्यों के मुकाबले ज्यादा जागरूख है ज़वाई प्रवर्तन को लेकर और जल जीवन हजारी दाम कारेकर भी चल रहा है तो उस हिसाब से तो प्राइज के तो हख़दार है और नोबेल प्राइज हख़दार है कि नहीं इसके लिए मैं मिलता है इसलिए पर प्रस्टों को ज्यादा ही खींच रहे हैं आप लोगों नहीं दिखेंगे जनता के जनहित के मामलों में कि प्रती विपक्ष कितना जागरूख है और कितना सतरक है और कितना संबेजन स्चील है इसी से साबित होता है कि जब नेता प्रतिपक्ष जासादर में नहीं आते हैं अब जर्व जद्धा नहीं खीच रहे हैं इसको यह अपको समझ में नहीं आया कि परसंसक ने बात रख दी अब यह कहां वहां तक पहुंच रहा है कोई ला रहा है कोई समर्थन देगा सब्सक्राइब करेंगे यह तो बिना पूछे यह कौन सी बड़ी बात हो गई